नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका रामनेवास महरा के साथ साथियों शाला दरपण पर रिजल्ट एंड परमोशन टेप को एक्टिव किया जा चुका है इसे में यदि आपके विद्याले में कोई छात्र गलत परमोट हो गया हो या कोई विद्ध्यारती पर्मोट किसी कारणवश नहीं हो पाया हो या किसी विद्ध्यारती को आपको डी पर्मोट करना हो तो ऐसे में आपको result and promotion tape पर कार्य कैसे करना है उसकी जानकारी लेकर आज मैं आपके साथ उपस्तित हूँ और हाँ सात्यों आपसे निवेधन रहेगा कि यदि आप संपुन परक्रिया जानना चाते हैं तो आप इस वीडियो को अंत्य तक अवश्य देखिए निश्चिती वीडियो आपकी मदद करेगी तो चलिए सात्यों शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं प्रक्रिया सबसे पहले आपको विद्याले को लोगिन कर लेना है इस तरह का प्रस्त आपके सामने आएगा अब सात्यों यहें विद्यार्थित संबंदित कारी है तो यहां एक टेप हमें उपलब दे विद्यार्थी इस पर आपको क्लिक कर लेना है अब यहां कई तरह के अन्य ओप्शन आपके सामने आएगा यहां एक ओप्शन आपको मिलेगा result and promotion तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है जैसे ही आप उप्शन पर क्लिक करेंगे नीचे की और आपके सामने एक important note आएगा तो सात्यों मेरा आपसे अनुरोध है कि आप इस important note को अवश्य पड़ें और इसमें जो instruction आपको दिये गए हैं उनको अवश्य फोलो करें अब यदि आप इससे संबंदित user manual डाउनलोड करना चाते हैं तो यहां आपको एक option अवलेबल करवाया गया है user manual वो भी download करके आप देख सकते हैं और उसे read कर सकते हैं जानकारी ले सकते हैं अब आपको यहां नीचे की और आजाना यहां आपको मिलेगा last session तो last session के नीचे हमें select box दिया हुआ है तो इस पर आपको click कर लेना है जैसे ही आप इस पर click करोगे हमारे सामने session की list open होगी तो पिछला जो हमारा सत्रता वो 2020 सिक्किस था इस पर आपको click कर लेना है अब इसी के नीचे आपको class मिलेगा class में भी आपको select box दिया हुआ है तो इहां जैसे ही आप click करेंगे आपके विद्याले में जितनी भी classes सलती होगी उसकी information आपके सामने यहां display हो जाएगी अब आपको इहां class select करनी है मैं यहां class 4 select कर रहा हूँ उसी तरह आपको इहां नीचे जब आप आओगे तो इहां और option मिलेगा section का तो यहां भी select box दिया हुआ है आप यहां click करेंगे जितने भी section आपके विद्याले में चलते होंगे उसकी list आपके सामने यहां आ जाएगी फिलाल मेरे विद्याले में एक ही section चलता है तो मुझे एक ही display हो रहा है अब सबसे अंत में आपको option मिलेगा go का तो इस option पर आपको click कर लेना है अब इस तरह का प्रस्थ आपको नीची की और display होगा यहां सबसे पहले आपको serial number मिलेगा उसके बाद चातर के SR number आपको display होगे उसके बाद आपके चातर का name आपको display होगा उसके आगे आपको मिलेगा सातियो result का option तो यहां आपको promote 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 गया है उसकी information आपको यहां show होगी तो यहां यदि आपके विद्याले में कक्षा 5 सबसे उच्चितम कक्षा है तो यहां higher class लिखा मिलेगा आपको यदि आपके विद्याले में 8 है तो वहां आपको higher class मिलेगा लेकिन चुकि मैंने जो हो कक्षा 4 का open किया है तो मुझे जैस पांच में प्रमोट हुआ है वो मुझे यहां डिस्पले हो रहा है अब सात्यों आपको यहां देखना है exam result में सब के सामने प्रमोट आपको मिल रहा होगा लेकिन यदि आप चाहते हैं कि कि किसी विद्यारती का गलत प्रमोशन हो गया है या वो absent रहा था फिर भी उसको प्रमोट कर दिया है या वो प्रमोट ही नहीं हुआ है तो ऐसी कंडिशन में आपको मैं यहां एक example के तोर पर बताता हूँ जैसे serial number 4 का जो बालक है इसका मेरे विद्याले में प्रमोशन हो चुका था लेकिन इसके अभी बाओ को ने अनुरोध किया कि sir इसे डी प्रमोट किया जाए मेरे जो बालक है उसको आप पुना इसी क्लास में रख सकते हैं और उन्होंने मुझे लिखित में दिया है तो ऐसी condition में मैंने इसको repeat request डाला है यहां पे तो जैसे मैं आपको यहां बता देता हूं और आपको कौन-कौन से option मिलेंगे जैसे आप यहां क्लिक करेंगे आपके सामने तीन option आएंगे प्रमोट उसके बाद repeat request उसके बाद absent तो जो भी आप करना चाते हैं यदि छात्र को promote करना चाते हैं तो promote वाले option पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यदि आप repeat करना चाते हैं तो repeat वाले पर क्लिक कर लेंगे और यदि वो absent रहा है और गलत promote हो रहा है तो आप absent भी यहां उसे show कर सकते हैं यह repent करता है आपके विद्याले की situation पर और सात्यों मेरा आपसे निवेदन है कि यह जो वीडियो है केवल आपके help के लिए है यदि इस वीडियो में और विबागी आदेश में कोई अंतर आता है तो मेरा आपसे विनम्र अनुरोद रहेगा कि आप विबागी आदेश को ही प्रात्मिक्ता दे क्योंकि यह वीडियो आपकी सिर्फ help के लिए बनाई गई है तो मैंने फिलाल यहां कर लिया है repeat request और उसके आगे हमें यहां दो निशान मिल रहे है एक तो right का green color में मिल रहा है उसी के पास cross का एक निशान मिल रहा है तो हमें यहां इसको मालो मैं cancel करना चाता हूँ तो जी यह raid में मुझे cross का निशान मिल रहा है इस पर मैं click कर लूँगा अब जैसे इस पर मैं click करूँगा शाला दरपन थोड़ी डेर process करेगी और इस तरह का dialogue box आपके सामने display होगा जिसमें मुझे मिल रहा है success student promotion has been cancelled successfully तो ऐसा आपको भी मिलेगा यदि आप विद्यारती को promote करोगे तो यहां लिखा मिलेगा आपको success student promotion successfully तो जो भी आप करेंगे वो आपको यहां display हो जाएगा और इससे आप confirm हो जाएए जो आपने शाला दरपन पर कारी किया है वो आपका successful रहा है उम्मीद है सातियों वीडियो आपकी निश्यती help करेगी और हाँ यह जानकारी आपको कैसी लगी इसकी जानकारी मुझे आपसे निवेधन है कि आप मुझे वो comment करके आपके comment अवश्य बताएं ताकि आपके लिए मैं ऐसी नवींतम जानकारियां लाने है तो प्रेरीत रहूं और मैं खुद को भी motivate मैसूस करूं और आप तक ऐसी जानकारियां निरंतर पहुचाता रहूं उम्मीद है सातियों वीडियो आपकी help करेगी मिलते हैं इसी तरह की जानकारियों के साथ तब तक के लिए जय हिन जय बारत